Numerology में सबसे इंपॉर्टेंट क्या चीज़ है? क्या सोचते हैं आप? आपका रूट नंबर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या आपका लाइफ पाथ नंबर, आपका कुआं नंबर? नहीं, हो सकता है आपका मोबाइल नंबर, वो भी नहीं। तो चलिए आज हम जानते हैं कि numerology में सबसे इम्पोर्टेंट क्या है। देखिए, numerology में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपका नेम नंबर, जो कि मैं अपनी पहले की क्लासेस में आप बता चुकी हूँ कि हमें नेम नंबर को कैसे निकालना है। Life path number, root number, कुआं नंबर, हमारा मोबाइल नंबर, हमारा हाउस नंबर, हर एक चीज़ नंबर हमें ऑलमोस्ट बाय डिफ़ॉल्ट मिलते हैं। जैसे किसी भी जातक का जन्म, किसी का भी जब जन्म हुआ है ना, किसी एक डेट को हो गया। जैसे आज की हम सोचेंगे इस इसी साल जन्म हुआ, एक जनवरी दो हज़ार चौबीस में किसी जातक का जन्म हो गया। और जब एक जनवरी दो हज़ार चौबीस में उस जातक का जन्म हुआ तो बाय डिफ़ॉल्ट उसको एक नंबर मिल गया, यानी कि जो उसका रूट नंबर था। अगर हम इस नंबरों की कैलकुलेशन करें और जब हम इनका लाइफ पाथ नंबर निकालेंगे और कुआं नंबर निकालेंगे, वो भी व्यक्ति को, जातक को बाय डिफॉल्ट मिला क्योंकि उस समय उसका जन्म हुआ। तो हम यहाँ बात करेंगे कि एक्चुअल में numerology में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस किस चीज़ की है। वो इम्पोर्टेंस है हमारे नाम की। नेम नंबर सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि नेम नंबर हम चूज़ करते हैं, हमारे पेरेंट्स चूज़ करते हैं, हम नाम सेट करते हैं और उन नंबर्स की पावर्स को हम अपनी लाइफ के अंदर जो है इम्प्लीमेंट कर देते हैं और वो ही नेम जो है हमारी लाइफ का आधार बनता है। जैसे मैंने कहा कि हमारा नेम नंबर सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखता है। हमारे शास्त्रों में कहा गया है कि कलयुग के अंदर नाम ही एक आधार है, हर चीज़ का आधार है। हम सब जानते हैं कि पुराना समय था, सतयुग था, द्वापर युग था, लोग बड़े बड़े तपस्वी हुए, बड़े बड़ी पूजा पाठ की जाती थी, लोग ऋषि मुनि हजारों साल तक तपस्या करते थे वनों में और उस प्रभु की कृपा पाना चाहते। लेकिन क्यों कहा गया कि कलयुग में सिर्फ नाम ही आधार है? क्योंकि कलयुग के अंदर आप सिर्फ नाम से ही सारी पावर्स ले सकते हो। जैसे कोई भी व्यक्ति जब राम नाम का जप करता है तो कहते हैं कि राम नाम से ही आप जो है इस कलयुग को तर जाओगे। राम नाम जपो, सिर्फ नाम जपने से, यानी कि उस नाम में इतनी पावर है कि आपको इस भव सागर के पार ले जाए। इसलिए हमारे जीवन में हमारे नाम की सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस, इसलिए कहा जाता है कि इस कलयुग में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस हमारे नाम की ही है, सबसे ज़्यादा। कलयुग के अंदर हमारे नाम, जब हम नंबर्स लेते हैं, हमने कोई भी नाम चुना, गीता नाम चुना, सीता चुना, महिमा चुना, रश्मि चुना, कुछ भी नाम चुना, वो नाम हमने चूज किया, वो हमारे डॉक्यूमेंटेशन पे आया, वो हमारा कॉलिंग नेम हुआ। घर के अंदर भी दिन में आपके पास जो है आपके भाई बहन, आपके माँ बाप, आपके दोस्त बार बार उसी नाम से पुकारते हैं जो नाम आपको दिया गया है। तो सबसे ज़्यादा वाइब्रेट क्या करते हैं नंबर्स? हमारे नेम नंबर्स की जो नंबर्स होते हैं वो वाइब्रेट करते हैं और वो हमारी लाइफ के ऊपर बहुत बड़ा इफेक्ट्स डालते हैं। इसलिए कहते हैं कि जब भी हम अपना नाम रखें उसके स्पेलिंग्स को बड़ा ही सोच समझ के जांच के रखें। अब हर नेम के स्पेलिंग्स कैसे हैं, जैसे कि मैं अपनी पहली की क्लासेस में भी बता चुकी हूँ कि हम नेम नंबर कैसे निकालते हैं। तो वो नेम नंबर निकालने के लिए आपको क्या करना है, हमारी पहले की क्लासेस को गो थ्रू करना है, आप खुद अपना नेम नंबर निकाल पाए। रूट नंबर निकालना भी मैंने सिखाया है पहले, लाइफ पाथ नंबर भी और कुआं नंबर भी, ये सब चीज़ें मैंने आपको सिखाई हैं। आप हमारी क्लासेस में जा सकते हैं, गो थ्रू करके वहां से अपना सब कुछ देख सकते हैं। देखिए, जब हम रूट नंबर निकाल लेते हैं ना, तो numerology बहुत बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, बहुत इंटरेस्टिंग। किसी की भी डेट ऑफ बर्थ जान लेने से ना आप उस व्यक्ति का स्वभाव जान जाते हैं। जैसे किसी का मैंने आपको बोला कि एक जनवरी उसका डेट ऑफ बर्थ है, तो उस व्यक्ति का स्वभाव कैसा है? व्यक्ति जो है बहुत अभिमानी है, बहुत सोशलाइज्ड है, दोस्तों का नेटवर्क बहुत अच्छा है, बहुत ज़्यादा चीज़ें उसको बड़ी पसंद आएगी। छोटा बच्चा होगा, एक तारीख को पैदा हुआ, वो भी एक जनवरी, पहली तारीख, पहला महीना। सूर्य कितना बड़ा है, आज हम धरती पे रहते हैं, सूर्य और धरती का डिस्टेंस इतने मीलों का होने के बावजूद भी सूर्य की किरणें धरती को तपा देती हैं। तो कितनी पावर है हमारे उस सूर्य में, कितनी शक्ति है उस सूर्य के अंदर। उसी तरह से जब हमने एक डेट ऑफ बर्थ को जाना एक जनवरी, तो उस बच्चे का स्वभाव उसी तरह बड़ा है। बड़े उदार दिल के होते हैं, बहुत उदार दिल होता है, बहुत लोगों को बड़े हेल्पफुल होते हैं। ये मैं आपको एक छोटी छोटी सी टिप्स बता रही हूँ कि जब आप numerology करते हैं, numerology सीखते हैं, numerology के इतना इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट हो जाता है अकल्ट में, क्योंकि हमें खुद इंटरेस्ट आता है कि सिर्फ डेट ऑफ बर्थ से हम इस व्यक्ति के बारे में इतना कुछ बता देंगे। एक डेट ऑफ बर्थ होने से हमें पता चल जाएगा कि इसका स्वभाव कैसा है। तो हाँ, तो numerology इतना इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है कि विद सिर्फ डेट ऑफ बर्थ के साथ हम उस व्यक्ति का स्वभाव, उसकी आदतें, उसकी बुराइयां, उसके अच्छे प्रोफेशंस, उसके लिए बेस्ट कलर्स, उसके एनिमीज सब बता पाते हैं, सब जान पाते हैं और उससे हम अपनी लाइफ के डिसीजन बना पाते हैं। तो इतनी इंपॉर्टेंस है numerology. लेकिन जैसे मैंने शुरुआत में कहा कि क्योंकि ये नंबर हमें बाय डिफॉल्ट मिलते हैं, ये हमारे ग्रह नक्षत्र धारण करते हैं, हमारी जन्म देने वाले का समय निर्धारित कर देता है, लेकिन नेम तो हम खुद सेट करते हैं। तो उस हिसाब से आपको अपने नेम के ऊपर बहुत काम करना है, अपने नाम के ऊपर बहुत काम करना है, क्योंकि हर व्यक्ति आज के जीवन में अपना नाम कमाना चाहता है, मान सम्मान चाहता है, एक बड़ा नेम फेम चाहता है। आज के जीवन में, आज के इस समय में लोग मेटलिस्टिक चीज़ों की तरफ बहुत ज़्यादा आकर्षित हैं। वो मेटलिस्टिक चीज़ें हमें मिलेंगी नहीं मिलेंगी, तो वो चीज़ें हमारा नेम जो है वो डिसाइड करता है। एक शॉर्ट में बता देती हूँ कि एक नंबर वाले अल्फ़ाबेट्स होते हैं J Y A I Q, जिसको हम लर्न करने की पावर रखते हैं जया I Q. ये आपको लर्निंग भी रहेगी और आप अपना अपना नेम नंबर इजीली निकाल पाएंगे। अपने अपने नेम के स्पेलिंग्स लिखिए, जैसे किसी का रीता है, अब आपने कैसे निकालना है रीता, हर अल्फ़ाबेट पे जाएंगे, नंबर लिखेंगे, उनको प्लस करेंगे और क्या नंबर आपके पास आया वो आपका नेम नंबर बन जाएगा। जैसे एक नंबर के अल्फ़ाबेट हैं लर्न करने के लिए जया I Q, alphabet है J Y A I Q. दो नंबर के हैं हमारे पास बी के आर. आप कुछ भी करके लर्न कर सकते हैं, आपको अपने जुगाड़ करने होंगे। जैसे हम लोग जब स्टूडेंट्स रहे हैं तो हम ट्रिग्नोमेट्री पढ़ते थे, और जब ट्रिग्नोमेट्री पढ़ते थे ना तो हर कोई अलग अलग टेक्निक्स बता के करवाता था लर्न। मुझे आज भी याद है कि हमारे टीचर्स ने हमें ट्रिग्नोमेट्री का फार्मूला लर्न कराने के लिए बताया था, पंडित हर प्रसाद हर हर बोले। इसी तरह से numerology के भी ये फार्मूले हैं नेम नंबर के, तो आप इसको अपने हिसाब से लर्न कर सकते हैं। जैसे दो नंबर मैंने आपको बताया बी के आर. अब बी के आर को आप अपने हिसाब से कर ले, बकवास करके, बक्कर वाला करके, किसी भी तरीके से जो टेक्निक आपके दिमाग में, आपके सबकॉन्शियस में सेट हो जाए कि आपको पता हो कि दो नंबर बी के आर अल्फाबेट है, यानी इसके नंबर जो है दो है। तीन नंबर हमारे पास जो है, हम कंप्यूटर पे काम करते हैं तो क्लियर की एक कमांड आती है, तो अब इसके पास अल्फाबेट्स क्या हैं, सी एल एस जी, तो क्लियर स्क्रीन जी, तीन नंबर के अल्फाबेट्स हो गए। चार नंबर हो गया हमारा डी एम टी। बहुत से लोग जानते होंगे डी एम I T नाम का एक टेस्ट होता है जिससे पता चलता है कि व्यक्ति इन फ्यूचर, उसके हैंड प्रिंट से हम बता पाते हैं कि उसके लिए ब्राइट फ्यूचर कौन सी फील्ड में होगा। तो हम आप चार नंबर को लर्न कर सकते हैं डी एम टी। पाँच नंबर, पाँच नंबर हमने बचपन में सीखते हैं, A for apple, B for boy, ऐसे हमने पाँच नंबर के लिए एक शॉर्टकट तरीका आपके लिए लर्न करने के लिए बताया है मैंने आपको। एच से होती है हेन, तो हेन आगे लगा दीजिए एक्स, हेन एक्स, पांच नंबर के अल्फाबेट्स हो गए। छह नंबर, छह नंबर के अल्फाबेट है U V W, जैसे हम कह रहे थे अल्ट्रा वायलेट किरणें, U V W. अब किरणों के लिए अब हमने यू को अल्ट्रा, we को वॉलेट कर दिया। अब डब्ल्यू को जिस हिसाब से लर्न करना चाहते हैं वैसे कीजिए, जो आपके लिए इजी हो। ये टेक्निक बता रही हूँ आपको लर्न करने के लिए, ताकि आपको बार बार नेम नंबर निकालने के लिए उसको रटना ना पड़े। अब आते हैं हमारी बारी सात नंबर। सारे नंबर हमने लर्न कर लिए एक से लेके छः तक। अब सात नंबर जेड और ओ को दिया गया है। वैसे जू के स्पेलिंग होते हैं जेड डबल ओ, लेकिन हम सिर्फ सोच रहे हैं कि इसमें जेड और ओ जू, तो सेवन नंबर हो गया हमारा जू का। अब जू गए, जू में बहुत खर्चा कर दिया। अब उसके बाद दिमाग की बत्ती जगी कि क्या करें, पैसे की सेविंग कैसे करें, तो वो नंबर मिल गया हमारे आठ नंबर को, और वो अल्फ़ाबेट है पी एफ। हर कोई जानता है कि पी एफ क्या होता है, यानी हमारी डिपॉजिट टर्म। एट नंबर शनि कर्मदाता, जितना अपने कर्मों का पी एफ इकट्ठा करेंगे उतने फल अच्छे मिलेंगे। जब पी एफ की मेच्योरिटी आपके पास आती है, आपके पास अच्छे फंड्स आते हैं। उसी तरह से शनि आपके नंबर के हिसाब से आपको उस हिसाब से रिजल्ट देता है। आपका पी एफ का नंबर पी और एफ अल्फ़ाबेट एट के पास है। ये मैंने आपको बहुत शॉर्ट टेक्निक में बताए नंबर्स को लर्न करने का तरीका, ताकि आपको बार बार अपने नंबर निकालने के लिए अपना चार्ट कैसे यूज करना है, बार बार आपको उस डिटेल में ना जाना पड़े, आप इजीली सर्च कर पाए अपना नेम नंबर कि कैसे हम नेम नंबर निकालें। डिटेल में अपने नेम नंबर को निकालने के लिए सारी क्लासेस गो थ्रू कीजिए, आपको आराम से खुद से निकाल पाएंगे अपना नेम नंबर। अब बात आती है, नेम नंबर भी निकाल लिया, रूट नंबर भी पता है, लाइफ पाथ नंबर भी पता है, कुआं नंबर भी पता है, अब नेम नंबर भी निकाल लिया, लेकिन लाइफ तो वैसी की वैसी रह गई, कहीं कोई चेंज ही नहीं आया। क्या करें? हर जगह जो है कुछ आगे बढ़ रहे हैं, ऊपर तक पहुंचते हैं, फिर नीचे आ जाते हैं, लाइफ के हर्डल्स इतने ज्यादा आ जाते हैं, उन्हें कैसे सॉल्व करें? तो यहाँ पे आपको अब लगाना है दिमाग, कैसे अपने नेम नंबर को हम ऐसी जगह पे ले आए कि हमें एक अच्छी रिजल्ट मिले, वो सुपर पावर्स हमारे पास आ सके, जो कमी हमारी लाइफ में है वो हमें मिल सके। आपने वो भी कर लिया। आपने क्या किया, आपको पता चल गया कि मेरा नेम नंबर जो है एक गलत नंबर पे चला गया। गलत नंबर कोई भी नहीं है, बस आपका कॉम्बिनेशन गलत हो जाता है। हमारे पास numerology जब एक से नौ नंबर तक सिमटी हुई है ना, तो हर एक नंबर की अपनी पावर है। जिसके पास जो नंबर की कमी होगी तो उसकी वो लाइफ से कमी हो जाएगी। और आज के समय में क्या, कभी भी किसी भी समय में अगर कहीं कोई कमी आ गई है तो लाइफ अधूरी हो जाती है। तो जब नेम नंबर्स के अंदर हम चेंजेस कर लिया, हमने सब कुछ कर लिया, तो हमें उस कमी को कैसे दूर करना है, अब नेम को हम एक्टिवेट कैसे करें। जैसे किसी के भी नाम का मैं एक रफ एग्जाम्पल है ये। अब जैसे हमारे पास कोई लड़की आई जिसका नाम है गीतिका, उसका डेट ऑफ बर्थ है दो फरवरी। अब गीतिका नेम को अगर आप G double E T I K A spelling, G double E T I K A spelling को जोड़ेंगे तो इनका टोटल आएगा दो। अब जब उन्होंने नेम नंबर लिया वो भी दो पे आ गया। अब इसने नेम की करेक्शन भी करा ली अपनी गीतिका, ई की जगह आई लगा दिया तब भी दो आ गया। यानी कि हर जगह से उस व्यक्ति को इतने इमोशनल है, इतनी इमोशनल है ये व्यक्ति कि सौ कोस दूर भी किसी का दुख होगा ना तो इतना रोना लग जाएंगे कि जैसे सब कुछ इनके साथ हो गया।
दूसरे के दुख को अपना दुख समझ लेंगे, इसलिए इमोशनल होने की वजह से आगे जीवन में बढ़ नहीं पाएंगे। इमोशंस हमें आगे बढ़ने से रोक देते हैं। तो ज़रूरी है कि नेम नंबर सही नंबर पे जाए। जिस नंबर को आपके पास बहुत कमी है, क्या किया कि आपने एक अच्छे न्यूमरोलॉजिस्ट के साथ में बैठ के अपना नेम नंबर सेट करवा लिया, अपने डेट ऑफ बर्थ के, अपने रूट नंबर, अपने लाइफ पाथ नंबर के अकॉर्डिंग कि किस नंबर पे आपका नाम होना चाहिए, आपने वो नेम एग्जैक्टली मेंशन कर लिया। कई लोग पूरा नाम लिखते हैं, जैसे लिखते हैं गीतिका कुमारी चड्ढा मेहता अरोड़ा, कुछ भी आप लगा लो। अब इतना लंबा नाम हो गया, लेकिन हम कॉलिंग नेम तो नहीं रखते, कॉलिंग नेम रखते हैं गीतिका, गीतू, बाकी सब तो डॉक्यूमेंट में चला जाता है। तो आप कोशिश कीजिए, अगर आपका नेम नंबर प्रॉपर ठीक से नहीं आ रहा तो जो मिडल नेम है, आप मिडल नेम को आप उसका सिर्फ फर्स्ट अल्फाबेट ले लीजिए, ताकि आपके पास उसकी पूरी की पूरी पावर्स तरीके से आ पाए, चीज़ें से आ पाए। अब जैसे मैंने कहा कि हमने पूरी डिटेल एनालाइज करवाने के बाद में एक अच्छे न्यूमरोलॉजिस्ट के साथ अपना नेम नंबर सेट कर लिया, तब भी कोई फर्क नहीं पड़ा, तब भी लाइफ ऐसी की वैसी है, भाई क्या कर दिया, कुछ भी नहीं हुआ, फिर प्रॉब्लम। तो देखिए, खाली नेम नंबर चेंज करने देने से फर्क नहीं पड़ता। आप अपने घर के अंदर एक नया टीवी लेके आए, आपने टीवी लगा लिया, आज के टाइम का बड़े इंच का सब कुछ कर लिया, लेकिन अगर वाईफाई नहीं है, वो कनेक्ट नहीं होगा स्मार्ट टीवी होने के बावजूद, तो आप टीवी चलाओगे कैसे? क्योंकि आपने वाईफाई एक्टिवेट नहीं किया, प्लान रिचार्ज नहीं किया, तो एक्टिवेशन नहीं हुआ, एक्टिवेशन नहीं हुआ तो रिजल्ट नहीं आया। इसी तरह से जब नेम चेंज कर लिया तो उसको एक्टिवेट करना है। अब एक्टिवेट कैसे करना है, देखिए बड़ा सिंपल सा तरीका है। जब भी हम कोई चीज़ लर्न करते हैं ना, तो वो हमारे सबकॉन्शियस में बैठती है। जब सबकॉन्शियस में बैठती है तो वो हमारी चीज़ एक्टिवेट हो जाती है। हम लगातार उसके, हमें पता है कि बाय डिफॉल्ट हम आधी नींद में भी होंगे ना, आप इतनी गहरी नींद में हो, अगर आपका नाम पुकारा जा रहा है ना, सो जने और सो रहे होंगे ना, आपका नाम जब पुकारा जाएगा ना, वो आपको पता है वो आपका नाम है, क्योंकि आपके सबकॉन्शियस में फीड है कि वो आपका नाम है। आप एकदम से हैंड रेज कर दोगे, हाँ जी मैं ही हूँ, बताओ क्या है। इसी तरह से जब नेम चेंज कर लोगे, नेम के स्पेलिंग्स चेंज कर लोगे, क्योंकि पहले तो आपने नेम वही यूज किया जो आपने शुरू से स्पेलिंग्स किए थे, वो आपके सबकॉन्शियस में फीड है। अब क्योंकि उसकी पावर्स आपके साथ मैच नहीं हुई, आपको उस स्पेलिंग को अपने नेम से, अपने सबकॉन्शियस से डिलीट करना है और नए स्पेलिंग्स को अपने उसके अंदर फीड करना है। और फीड करने का क्या तरीका है, लिखिए। कहते हैं करत करत अभ्यास के जड़मत हो सुजान, रसरी आवत जावत रहे सिल पर परत निशान।
क्या होता है, जब हम बार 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 अभ्यास करते हैं ना, तो वो चीज़ें हमारे अंदर निशान छोड़ देती हैं, फीड हो जाती हैं। इसलिए जो भी आपने अपना नेम चेंज कराया है उसे कंटिन्यू, हम कहेंगे minimum twenty one days, twenty one days minimum twenty one time उन स्पेलिंग्स को आप लिखिए, बार बार लिखिए ट्वेंटी वन डेज के लिए। वो जब आप इक्कीस डेज करेंगे, वो आपके सबकॉन्शियस माइंड में फीड हो जाएगा, आपका नेम एक्टिवेट हो जाएगा, रिचार्ज हो जाएगा और आपके हिसाब से आपको पावर्स देने लगेगा। तो अपने नेम को चेंज कराने के बाद उसे एक्टिवेट कीजिए, रिचार्ज कीजिए, ताकि वो आपके मन मुताबिक आपको रिजल्ट दे सके और आप जो चाहते हैं जीवन में वो पा सके। तो चलिए आज की हमारी वीडियो यहीं तक। अगर आज की हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए आज की वीडियो हमारी यहीं तक।